Good morning students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। देखिए स्टूडेंट्स, काफ़ी दिनों तक हमारा यूट्यूब चैनल पे हमने कोई भी वीडियो अपलोड नहीं किया क्योंकि कुछ तबीयत का इश्यू था, तो इसके लिए मैं आपसे माफ़ी मांगना चाहती हूँ। और आज हम फिर से एक नया वीडियो लेके आए हैं और इस वीडियो में हम आपको पानीपत के जितने भी युद्ध हुए हैं उनके बारे में पढ़ाएंगे। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, पानीपत के आ, मतलब तीन युद्ध हुए हैं जो इतिहास में बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। ठीक है, तो सबसे पहले क्वेश्चन आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि ये पानीपत जो स्थल है ये कहाँ पर है। कई बार क्वेश्चन पूछ भी लेते हैं एग्जाम में। तो देखिएगा, पानीपत है ये हरियाणा राज्य के पानीपत जिले में स्थित है और यहाँ पर तीन जो फेमस युद्ध हुए हैं, जैसे पानीपत का प्रथम युद्ध है ये है 1526 ईस्वी में हुआ था, और जो पानीपत का द्वितीय युद्ध है ये है पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में हुआ, और पानीपत का जो तृतीय युद्ध है वह सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में हुआ था। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, जो भी युद्ध होता है उसका कोई न कोई कारण भी होता है और फिर उसके परिणाम भी होते हैं और व्यवस्थाएं भी जो वंश जीतता है उसके अकॉर्डिंग चेंज भी होती हैं। तो इन्हीं सब बातों के बारे में हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ठीक है, इससे पहले भी हमने काफ़ी सारे वीडियो इतिहास से संबंधित बताए हैं और जो मतलब एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। आगे भी हम आपको हिस्ट्री से महत्वपूर्ण चीज़ें बताएंगे, तो बने रहें हमारे YouTube channel India old age पे। तो पढ़ते हैं पानीपत के तीनों युद्धों का वर्णन। ठीक है, देखिएगा, इतिहास के अनुसार पानीपत के तीन युद्ध लड़े गए जो भारतीय इतिहास में महत्वपूर्ण घटनाएं मानी जाती हैं और इनसे संबंधित कई बार क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले आता है पानीपत का प्रथम युद्ध। ठीक है, और देखिएगा जो पानीपत का प्रथम युद्ध है यह है 21 अप्रैल 1526 में बाबर और इब्राहीम लोदी की सेना के बीच में लड़ा गया था। ठीक है, और पानीपत का जो द्वितीय युद्ध है यह 5 नवंबर 1556 में अकबर और मुहम्मद आदिल शाह सूर के बीच में लड़ा गया था। तो जो अकबर है ये मुगल वंश का शासक था और अकबर की तरफ से बैरम खाँ इस युद्ध में लड़ा था। बैरम खाँ ये अकबर का संरक्षक भी था और अकबर का मुख्यमंत्री भी था। और जो मुहम्मद आदिल शाह है सूर है ये अफगान वंश का था और इसका जो इसकी तरफ से जो लड़ा था इसका सेनापति वह था हेमू। और जो हेमू है यह है इसका मुहम्मद आदिल शाह का प्रधानमंत्री भी था और हेमू है, इसने विक्रमादित्य की उपाधि धारण करी थी और ये मतलब चौदहवा ऐसा शासक था जिसने विक्रमादित्य की उपाधि धारण करी थी। तो वैसे देखें तो पानीपत का जो द्वितीय युद्ध है, यह है लड़ा तो गया था मुगलों और अफगानों के बीच में और अकबर और आदिल शाह सूर के बीच में, लेकिन जो युद्ध मैदान था उसमें जो एक्चुअल लड़ाई हुई थी वह बैरम खां और हेमू के बीच में हुई थी। इसमें हेमू हार जाता है, हेमू की आंख में तीर लग जाता है जिसके कारण वह घायल हो जाता है और वहां से भग जाता है। ठीक है, अब देखिएगा पानीपत का तृतीय युद्ध। यह 14 जनवरी 1761 में अफगान और मराठों के बीच में लड़ा गया था और जो ये अफगान अफगानों का जो नेतृत्व करता है वह अहमदशाह अब्दाली था और मराठों का जो नेतृत्व करता था वह पेशवा बाजीराव था। ठीक है, तो जो पानीपत का तृतीय युद्ध है इसका परिणाम यह हुआ कि इसमें मराठे हारे थे और मराठों का वंश खत्म ही हो गया था। और इसके बाद मतलब ये हुआ था कि जो पानीपत का जो तृतीय युद्ध है इससे मराठा साम्राज्य एकदम से पतन की ओर चला गया था। ठीक है, अब देखिएगा एक एक को हम थोड़ा सा पढ़ते हैं, फिर मैं आपको अलग से इनके वीडियो भी बताऊंगी। ठीक है, अब देखिएगा पानीपत का प्रथम युद्ध। तो जो पानीपत का प्रथम युद्ध है ये 21 अप्रैल 1526 को हुआ। यह युद्ध इब्राहीम लोदी और बाबर के बीच में लड़ा गया था और इस युद्ध में बाबर की विजय होती है। और जो पानीपत का प्रथम युद्ध है इसका परिणाम यह होता है कि इसमें मुगल वंश की स्थापना होती है। और जो इब्राहीम लोदी है ये क्या है कि पानीपत के प्रथम युद्ध में ही ये मारा जाता है। और इब्राहीम लोदी है ये है लोदी वंश का अंतिम शासक था। ठीक है, और जो इब्राहीम लोदी है ये युद्ध में मरने वाला भारत का प्रथम मुस्लिम शासक था। ठीक है, ये क्वेश्चन बनता है कि भाई जो युद्ध में मरने वाला भारत का प्रथम मुस्लिम शासक कौन था, वह था आपका इब्राहीम लोदी। तो ये हुआ आपका पानीपत का प्रथम युद्ध। अब आता है पानीपत का द्वितीय युद्ध। ठीक है, तो पानीपत का जो द्वितीय युद्ध है ये 5 नवंबर 1556 को लड़ा गया था। यह युद्ध मुगल शासक अकबर और अफगानों का सूरी वंश का जो शासक था मुहम्मद आदिल शाह, इनके बीच में लड़ा गया था। और इस युद्ध का नेतृत्व अकबर की ओर से बैरम खां और मुहम्मद आदिल शाह की तरफ से हेमू ने किया। और पानीपत के द्वितीय युद्ध में मुहम्मद आदिल शाह की क्या हुई थी, हार हुई थी, अर्थात हेमू पराजित हुआ था और अकबर की यहाँ पे जीत होती है। अकबर का साम्राज्य और भी सुदृढ़ हो जाता है। ठीक है, और ये हमने आपको पहले ही बताया कि भाई जो हेमू है यह है दिल्ली पर अधिकार कर लेता है और अपने आप को स्वतंत्र शासक भी घोषित कर लेता है, जिसके कारण इसने विक्रमादित्य की भी उपाधि धारण करी थी। ठीक है, इसके बाद आता है आपका पानीपत का तृतीय युद्ध। तो पानीपत का तृतीय युद्ध है चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ को लड़ा गया। यह युद्ध अफगानों के दुरानी वंश, ठीक है, तथा मराठों के बीच लड़ा गया था। और पानीपत का जो तृतीय युद्ध है ये अफगान शासक अहमदशाह अब्दाली और पेशवा बाजीराव के मध्य लड़ा गया था, ठीक है। और जो पानीपत की तीसरी लड़ाई है इसमें क्या हुआ था, इसमें मराठों की हार हुई थी, ठीक है। तो देखिएगा जो पानीपत का तृतीय युद्ध है इसमें मराठों की हार होती है और इतिहास एकदम से ही बदल जाता है। इसके बाद का जो काल स्टार्ट होता है वह आधुनिक भारत का इतिहास कहलाता है और हम आगे के वीडियो में आपको आधुनिक भारत के इतिहास के बारे में भी पढ़ाएंगे, ठीक है। तो देखिएगा, यदि आप लोगों को हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हम, आप हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब करें। और यदि आपको कोई भी हमारे वीडियो में कमी या फिर कोई भी मिस्टेक नज़र आए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और हमें आप थोड़ा सा सहयोग करेंगे तो हमारा भी मोटिवेशन बढ़ेगा। और हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।